प्रिय छात्रों, आज हम कक्षा दसवीं Hindi Lokbharati की पहली इकाई में संकलित कविता भारत महिमा का अध्ययन करेंगे। इस कविता के रचनाकार राष्ट्रीय चेतना के गायक तथा छायावाद के प्रमुख स्तंभों में से एक श्री जयशंकर प्रसाद जी हैं। कविता का आरंभ करने से पूर्व हम कवि के बारे में संक्षिप्त जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। प्रसाद जी का जन्म सन 1890 ईस्वी में उत्तर प्रदेश वाराणसी में हुआ था। आप बहुमुखी प्रतिभा के धनी साहित्यकार हैं। आप कवि, नाटककार, कथाकार, उपन्यासकार तथा निबंधकार के रूप में प्रसिद्ध हैं। आपकी रचनाओं में सर्वत्र भारत के गौरवशाली अतीत के दर्शन होते हैं। प्रसाद जी का देहावसान सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में हुआ। प्रस्तुत कविता भारत महिमा में भी कवि ने अपने देश के गौरवशाली अतीत का सजीव वर्णन किया है। कवि का कहना है कि हमें अपने देश पर गर्व करते हुए उसके प्रति अपना सर्वस्व न्योछावर करने के लिए हमेशा तत्पर रहना चाहिए। छात्रों, अब हम कविता की पंक्तियों का सरल अर्थ समझने का प्रयास करेंगे। हिमालय के आंगन में उसे किरणों का दे उपहार। उषा ने हंस अभिनंदन किया और पहनाया हीरक हार। इन पंक्तियों में प्रसाद जी ने हमारे देश की विशेषता का वर्णन करते हुए कहा है कि हमारा देश हिमालय के आंगन में स्थित है और यही वह देश है जहाँ पर जिस देश की धरती पर सूर्योदय के पश्चात सूर्य की किरणें सर्वप्रथम पड़ती हैं, अर्थात सूर्य का प्रकाश जिस देश की धरती पर सबसे पहले आता है। उषा ने हंस अभिनंदन किया और बताया कि उषा अर्थात प्रातःकाल, यहाँ पर उषा का मानवीकरण किया गया है। मानवीकरण मतलब पर्सनिफिकेशन।
उषा ने हंस अभिनंदन किया। बताया, हमारा देश ऐसा देश है इसका अभिनंदन, इसका स्वागत उषा ने किया। कैसे किया? पहनाया हीरक हार। इस देश को हीरों का हार पहना करके इसका स्वागत किया। इन पंक्तियों में हीरक हार अर्थात हीरों का हार ओस की बूंदों को कहा गया है, जो रात्रि में पेड़ पौधों की पत्तियों और तृणों के तिनकों पर पड़ी रहती हैं। प्रातःकाल सूर्योदय होने पर सूर्य के स्वर्णिम प्रकाश में वे बूंदें हीरों के कणों जैसी चमकती हैं। जगे हम लगे जगाने विश्व, लोक में फैला फिर आलोक। इन पंक्तियों में कवि ने यह बताया है कि ज्ञान का प्रकाश, ज्ञान का अभ्युदय सबसे पहले हमारे देश में हुआ। इसलिए जगे हम हम मतलब भारतवासी, कहते हैं कि भारतवासी इस संसार में सबसे पहले जगे। जगे अर्थात सभ्य हुए। सभ्यता, संस्कृत का उदय सबसे पहले हमारे देश में ही हुआ। तत्पश्चात लग, जग, लगे जगाने विश्व, हम सारे विश्व को, सारे संसार को जगाने लगे। अर्थात सभ्य होने के बाद, ज्ञान प्राप्त होने के बाद भारतवासियों ने अपने ज्ञान, अपनी सभ्यता को मात्र अपने पास तक ही सीमित नहीं रखा, बल्कि उन्होंने अपने ज्ञान को सारे संसार में फैलाने का प्रयास किया। यह भारतवासियों की लोक कल्याणकारी भावना का सूचक है। भारतवासी कभी भी स्वार्थी नहीं रहे, बल्कि लोक कल्याण की भावना से भरे रहे। उन्होंने, इसीलिए उन्होंने अपने ज्ञान को मात्र अपने तक ही सीमित न रखते हुए सारे विश्व में फैलाया। इसीलिए कहा है, लोक में फैला फिर आलोक। सारे संसार में, लोक मतलब संसार, दुनिया, विश्व, जगत में फिर आलोक फैला। फिर मतलब भारतवासियों के जगने के बाद, भारतवासियों द्वारा संसार में ज्ञान का प्रकाश फैलाए जाने के बाद सारे संसार में क्या है? आलोक मतलब प्रकाश फैला, किसका? ज्ञान का। जो अज्ञानता रूपी अंधकार था वह नष्ट हुआ।
व्योमतम पुंज हुआ तम नष्ट। व्योमतम पुंज, व्योम मतलब आसमान, तम मतलब अंधकार। आसमान में अर्थात सारे संसार में, विश्व में, सृष्टि में जो तम अर्थात अज्ञानता रूपी अंधकार था, भारतवासियों द्वारा ज्ञान का प्रकाश फैलाए जाने के बाद वह नष्ट हुआ, खत्म हुआ, समाप्त हुआ। अखिल संस्कृति हो उठी अशोक, और उसके बाद अखिल संस्कृति अर्थात सारी सृष्टि, सारी दुनिया, सारा संसार अशोक हो उठी। अशोक मतलब शोक मुक्त, दुखों से मुक्त अर्थात सुखी। क्योंकि दुखों का मूल कारण, हमारे दुखों का मूल कारण क्या है? हमारी अज्ञानता है। अज्ञान नष्ट होने के बाद, ज्ञान का प्रकाश प्राप्त होने के बाद समस्त दुखों का नाश हो जाता है और हम सुख की राह पर चल पड़ते हैं। विमल वाणी ने वीणा ली, कमल कोमल कर्मे सप्रीत, सप्त स्वर सप्त सिंधु में उठे, छिड़ा तब मधुर साम संगीत। इन पंक्तियों में कवि ने यह बताने का प्रयास किया है कि ज्ञान विज्ञान, सभ्यता, संस्कृति का उदय तो भारत में हुआ ही, संगीत की सृष्टि भी हमारे देश भारत में ही हुई। विमल, विमल होता है निर्मल, वाणी, वाणी मतलब बोली होता है जापान या भाषा, पर ज्ञान की अधिष्ठात्री देवी सरस्वती का एक नाम वाणी भी है। तो इसलिए इन पंक्तियों में कवि ने कहा है कि माँ सरस्वती ने अपने कमल जैसे कोमल और निर्मल हाथों में, कर मतलब हाथ, में बड़े प्रेम से, बड़े प्रेम से वीणा को धारण किया और उसकी झनकार से सप्त स्वर, संगीत के सातों स्वरों की रचना सप्त सिंधु प्रदेश में हुई। सप्त सिंधु प्रदेश पश्चिमोत्तर भारत को कहा जाता है, जिनमें सात नदियों का समूह है, जहाँ सात नदियाँ प्रवाहित होती हैं: सतलज, सिंधु, झेलम, रावी, गंगा, यमुना और सरस्वती। सप्त सिंधु प्रदेश को प्राचीन काल में आर्यावर्त कहा जाता था। आर्यावर्त भारत का पुराना नाम है। तो इन पंक्तियों के द्वारा कवि ने यह समझाने का प्रयास किया है कि ज्ञान विज्ञान के साथ साथ संगीत विद्या का जन्म भी हमारे देश भारत में ही हुआ। छिड़ा तब मधुर साम संगीत। हमारे देश की सभ्यता और संस्कृति का ज्ञान कराने वाले ज्ञान विज्ञान के जो मूल आधार चार वेद हैं, इनमें ऋग्वेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद और सामवेद है। सामवेद जो है उसमें संगीत विद्या का विस्तृत ज्ञान दिया गया है। उस सामवेद की रचना जो है हमारे देश में ही हुई।